इंडिया और बांग्लादेश के बीच में दोस्तों second T twenty international match खेले जाने वाला है अरुण जेटली स्टेडियम पे। और इस मैच को भी हम लोग मेगा ग्रैंड लीग के लिए देखेंगे, इस बात को ध्यान रखिएगा। समझेंगे पंट प्लेयर्स को, लॉस मेकर्स को और गेम चेंजर्स को। किस प्लेयर को आप लोगों ने ड्रॉप करना है आज के इस मैच पे, कौन सा प्लेयर आज का गेम चेंजर प्लेयर बनने वाला है, सब कुछ देखेंगे दोस्तों, डिटेल पे देखेंगे और मेगा ग्रैंड लीग की एक परफेक्ट टीम आप लोग बना के चलोगे। बाकी दोस्तों लास्ट मैच में भी हम लोगों का जो प्रोडिक्शन था एकदम टू द पॉइंट था, इस मैच में भी एकदम सही रहेगा। कैप्टन वाइस कैप्टन भी एकदम यूनिक रखेंगे, ठीक है ना, वही भेड़चाल वाली कैप्टन वाइस कैप्टन नहीं रखना है। कैप्टन वाइस कैप्टन भी आप लोगों को ऐसा बताऊंगा जो कि आज के इस मैच पे हो सकता है कि आप लोगों को वन साइडेड क्लीन स्वीप करा दे। आप लोगों ने वीडियो को एंड तक देखना है। बाकी जिन भाइयों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पक्का से दबा दीजिएगा। चलिए दोस्तों इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले देख लेते हैं पंट प्लेयर वाले सेक्शन को। पंट प्लेयर की अगर मैं बात करूं तो देखो यहां पर आ, रिंकू सिंह को ज्यादा मौका नहीं मिलेगा, डाउन द लाइन काफी नीचे खेलने आते हैं, इस बात को ध्यान दीजिएगा। क्लियर? तो बैटिंग आने के चांसेस ही बहुत कम लगते हैं मुझे कि रिंकू सिंह को बैटिंग भी मिलेगा। बाकी यहां पर बांग्लादेश की टीम की अगर मैं बात करूं तो यहां पर आप लोगों को दो प्लेयर दिखेंगे। एक दिखेंगे आप लोगों को मोहम्मद परवेज हुसैन और दूसरे आप लोगों को दिखते हैं तौहीद हृदय। ओके, अब यहां पर अगर मैं बात करूं कि इन दोनों में से किस प्लेयर पे पोटेंशियल है कि जो मेगा ग्रैंड लीग पे एंटर कर सकता है, तो यहां पर तौहीद हृदय के पास वो पोटेंशियल है कि हाँ ये अंदर आ सकता है मेगा ग्रैंड लीग के। मोहम्मद परवेज को आप लोग ड्रॉप कर सकते हो। मेरे हिसाब से तौहीद हृदय और महमूदुल्लाह में से एक प्लेयर आज के इस मैच में बड़ा पारी खेलेगा, ठीक है ना। इन दोनों में से एक प्लेयर आज के इस मैच में बड़ा पारी, बड़ा पारी से मेरा मतलब होता है तीस रन से ज्यादा रन बनाकर जाएगा, ध्यान रखिएगा दोस्तों। तौहीद हृदय, दोबारा मैं आप लोगों को बता रहा हूं, तौहीद हृदय और महमूदुल्लाह में से एक प्लेयर आज के इस मैच में बड़ा पारी खेलकर आएगा। बाकी जैसे मैंने आप लोगों को बताया रिंकू सिंह के बारे में, सेम रियान प्रयाग के साथ भी वही बात है कि रियान प्रयाग भी डाउन द लाइन काफी नीचे खेलने आएगा, मौका मिलने के चांसेस कम है, क्योंकि मैच कहां पर खेले जाने वाला है, मैच खेले जाने वाला है दोस्तों अरुण जेटली स्टेडियम पे। और अरुण जेटली स्टेडियम की अगर मैं बात करूं तो यहां पर क्या होता है, बैट्समैन को ही फेवर किया जाता है, तो रन यहां पर बनने वाले हैं ठीक ठाक, इस बात को ध्यान रखिएगा। स्पेशली टीम इंडिया पहले खेलती है तो अच्छे रन बन जाएंगे। तो क्या बोला मैंने, मैंने बोला कि तौहीद हृदय और महमूदुल्लाह में से कोई एक आज के इस मैच में बड़ा पारी खेलेगा, मतलब 35-40 रन तक करेगा। हाँ, कुमार नीतीश रेड्डी की अगर मैं बात करूं तो ये प्लेयर एक गेम चेंजर प्लेयर बन सकता है, ये तो कंफर्म है कि ये गेम चेंजर है आज का।
ठीक है ना? ये गेम चेंजर है दोस्तों, इसे आप लोग पिक करके चलिएगा ही चलिएगा, मतलब ये तो फिक्स है। तो ही धीरे और महमूदुल्लाह डिफरेंशियल पिक्स रहेंगे, रिंकू सिंह ड्रॉप रहेंगे, परवेज हुसैन ड्रॉप रहेंगे, रियान पराग ड्रॉप रहेंगे। हाँ, बांग्लादेश की टीम ध्यान से सुनिएगा, बांग्लादेश की टीम अगर पहले बॉलिंग करने आ जाती है, सेकेंड इनिंग्स में नहीं, बांग्लादेश की टीम अगर पहले बॉलिंग करने आ जाती है तो यहां पर तास्किन अहमद और शरीफुल इस्लाम में से कोई एक, स्पेशली मुझे लग रहा है जिस हिसाब से फर्स्ट मैच में तास्किन अहमद बॉलिंग कर रहा था तो मुझे लग रहा है यहां पे तास्किन अहमद ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा शरीफुल इस्लाम के मुकाबले में, इस बात को ध्यान रखिएगा। तो ये आप लोगों के लिए दोस्तों पंट प्लेयर वाला सेक्शन था। कुमार नीतीश रेड्डी यहां पर फिक्स प्लेयर रहेंगे। बांग्लादेश के बैटिंग लाइनअप की अगर मैं बात करूं तो यहां पे तौहीद हृदय और ऑलराउंडर वाले सेक्शन से महमूदुल्लाह आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट पिक लग रहे हैं। रियान पराग को आप लोग ड्रॉप करके चलोगे, रिंकू सिंह को आप लोग ड्रॉप करके चलोगे, परवेज हुसैन को आप लोग ड्रॉप करके चलोगे और बांग्लादेश की टीम अगर पहले बॉलिंग करने आई तो यहां पर आप लोग तास्किन अहमद को लेकर चलोगे। क्लियर है पंट प्लेयर वाला सेक्शन। अब देख लेते हैं दोस्तों यहां पर लॉस मेकर्स। लॉस मेकर्स की अगर मैं बात करूं तो एक तो यहां पर सीधा सीधा नजमुल हुसैन शैंटो, इसे आप लोग ड्रॉप कर दोगे आज के मैच में, नो ब्रेनर, इसे आप लोगों ने ड्रॉप करना है। क्लियर? ओके, यहां पर इंडियन ट्रायो अगर आप लोग देख रहे होंगे तो ये देखो, संजू सैमसन, सूर्य कुमार यादव और अभिषेक शर्मा, ये तीन दिख रहे हैं आप लोगों को। इन तीन प्लेयर्स में से भी आप लोगों ने सिर्फ दो प्लेयर पिक करने हैं, दो प्लेयर ही पिक करने हैं, ध्यान रखिएगा। लास्ट के तीन मैच में भी ये तीनों प्लेयर डीटी बन गए थे। इस मैच पे, आज के इस मैच पे यहां से दो ही प्लेयर आएंगे। नजमुल हुसैन शैंटो तो आप लोगों के लिए ड्रॉप रहेंगे ही रहेंगे, इस बात को ध्यान रखिएगा। क्लियर? कौन कौन से प्लेयर बोले मैंने? संजू सैमसन। देखो अगर संजू सैमसन को आप लोग ड्रॉप करते हो तो दूसरा ऑप्शन क्या रह जाता है आप लोगों के पास? लिटिन दास ही रह जाता है। क्लियर? क्लियर? क्योंकि लिटिन दास ही एक ऑप्शन है विकेट कीपिंग वाले सेक्शन में। जाकिर अली भी है, लेकिन जाकिर अली को आप लोग छोड़ दो, ठीक है ना, वहां पर फिर लिटिन दास हो जाएगा। बाकी सूर्य कुमार यादव, अभिषेक शर्मा, तो ऐसे कर सकते हो ना आप लोग। देखो संजू सैमसन और सूर्य कुमार यादव का एक कॉम्बिनेशन बना लेना, संजू सैमसन के साथ एक बार अभिषेक शर्मा का कॉम्बिनेशन बना लेना, एक बार सूर्य कुमार यादव और अभिषेक शर्मा को रखकर आप लोग ऐसे तीन कॉम्बिनेशंस बना लेना, वन कॉम्बिनेशन, टू कॉम्बिनेशन और थ्री कॉम्बिनेशन। क्लियर? ऐसे तीन कॉम्बिनेशंस आप लोग बना सकते हैं। नजमुल हुसैन शैंटो ड्रॉप रहेगा दोस्तों, इसका यहां होने का कोई मतलब ही नहीं बनता है। क्लियर? बाकी बात करूं ऑलराउंडर वाले सेक्शन पे तो हार्दिक पांड्या समाउ इंपॉर्टेंट ही रहेगा क्योंकि बॉलिंग भी कर रहा है, बैटिंग पे भी ठीक ठाक कर लेगा।
मेहंदी हसन मिराज को देखो, अगर बांग्लादेश की टीम फ़र्स्ट इनिंग्स में बॉलिंग करने आती है तो आप लोग यहाँ तक मेहंदी हसन मिराज को ड्रॉप करके तास्किन अहमद को ट्राई कर सकते हो। सेकेंड इनिंग्स में तास्किन अहमद को ड्रॉप करके आप लोग मेहंदी हसन मिराज को ट्राई कर सकते हो। क्लियर? मैंने आप लोगों को क्या बोला, तास्किन अहमद हम लोग पिक तभी करेंगे जब बांग्लादेश की टीम फ़र्स्ट इनिंग्स में बॉलिंग करने आएगी, लेकिन बांग्लादेश की टीम सेकेंड इनिंग्स में बॉलिंग करने आ जाती है तो मेहंदी हसन मिराज इंपॉर्टेंट रहेंगे क्योंकि स्पिन डोमिनेट करता है सेकेंड इनिंग्स में। इंडियन बॉलिंग लाइनअप पे अर्शदीप सिंह, वरुण चक्रवर्ती और मयंक यादव तीन प्लेयर दिखेंगे। आप लोगों ने इन तीनों प्लेयर को पिक करके चलना है बिकॉज़ एक्सपेक्टेशन वही है, आज के इस मैच पे भी बांग्लादेश की टीम के पूरे दस विकेट निकल सकते हैं, ध्यान रखिएगा। Game changer Liton Das conditional pick है, डिपेंड ऑन द ट्रायो। कौन कौन से ट्रायो पे जो मैंने आप लोगों को बताया, संजू सैमसन, अभिषेक शर्मा और स्काई वाला ट्रायो, ठीक है। इस पे अगर संजू सैमसन को आप लोग ड्रॉप करते हो तो सीधा सीधा इस पोजीशन पे आप लोगों को लिटन दास को पिक करना है। क्लियर? ओके, बाकी बात करूँ दोस्तों, यहाँ पर मुस्तफिजुर रहमान ड्रॉप रहेंगे, वॉशिंगटन सुंदर भी ड्रॉप ही रहेंगे, ज्यादा कुछ नहीं, दो ही ओवर डाल रहा है तो इतना इंपॉर्टेंट नहीं रहेगा, एक ओवर भी विकेट लेस गया तो फिर बेकार है। बाकी यहाँ पर आप लोग रिशाद हुसैन को ट्राई कर सकते हो, ये समाव इंपॉर्टेंट रहेगा। क्लियर? ये समाव इंपॉर्टेंट रहेगा। तो इस तरह से ही टीम जाएगी, बस सिंपल सी टीम रहेगी आज की। बाकी एक रिक्वेस्ट है, <coughs> टीम भी दिखाता हूं, कैप्टन वाइस कैप्टन भी बताता हूं। Telegram ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन पर लिंक है, एक बार ज्वाइन तो करके देखो, पता चल जाएगा डिफरेंस क्या होता है बाकी की टीम पे और हमारी टीम पे। बाकी स्पोर्ट्स बाजी ऐप पे दोस्तों आप सभी लोगों को 25% रियल एक्स्ट्रा कैश मिल रहा है फर्स्ट टाइम डिपॉजिट पे। और इंडिया और बांग्लादेश के मैच में कौन जीतेगी तो ऑब्वियस सी बात है इंडिया के जीतने के काफी हाई चांसेस है क्योंकि सारे प्लेयर्स अच्छे हैं, फॉर्म पे है, तो आप लोग यहाँ पे इंडिया को येस कर दो। क्लियर? तो आप लोग इस वाले ट्रेड को ले सकते हो स्पोर्ट्स बाजी ऐप पे। बाकी बहुत सारे लोग पूछते हैं मुझसे कि प्रेडिक्शन कहाँ खेलना चाहिए, है ना, बहुत सारे लोग पूछते हैं और बहुत सारे लोग गलत जगह पर खेल रहे हैं। स्पोर्ट्स बाजी ऐप पे ही आप लोगों को प्रेडिक्शन खेलना चाहिए, वॉल्यूम की कोई कमी नहीं है। आप लोग एक बार करो तो सही डाउनलोड, मेरे कहने पे करो, डिपॉजिट करो, 25% एक्स्ट्रा मिलेगा, गेट 25 कोड को यूज करो, खेलना शुरू करो, आप लोगों को पता चल जाएगा। क्लियर? तो सभी के सभी लोग स्पोर्ट्स बाजी ऐप को पक्का से आज डाउनलोड कर लोगे, सब लोग कर लेना जितने भी लोग सुन रहे हैं। बाकी टीम की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ देखो, ये मेरी टीम है अभी के टाइम पे। क्लियर? ये टीम आप लोग मतलब 100 स्पॉट तक यूज कर सकते हो।
क्लियर? कहां तक यूज कर सकते हो? हंड्रेड स्पॉट तक। मेगा ग्रैंड लीग के लिए कुछ चेंजेस, जैसे इन तीन में से एक ड्रॉप, क्लियर। <coughs> बाकी और यहां पे बॉलिंग वाले सेक्शन पे एक बॉलर आएगा, समझ रहे हो ना। जो जो कॉम्बिनेशंस मैंने आप लोगों को बताया उस तरह से आप लोगों ने कॉम्बिनेशंस को बनाना है। कैप्टन दोस्तों मैंने मयंक यादव को रखा है, वाइस कैप्टन मैंने अर्शदीप सिंह को रखा है। ये सीबीसी रहेंगे अगर टीम इंडिया पहले बॉलिंग करने आएगी, ध्यान रखिएगा। टीम इंडिया चेस पहले बैटिंग करने आ जाती है, अगर टीम इंडिया पहले बॉलिंग करने आएगी तो Mayank Yadav captain, Arshdeep Singh vice captain. Team India पहले बैटिंग करने आ जाती है तो इन दोनों में से मयंक यादव को आप लोगों ने वीसी करना है। कैप्टन दोस्तों चेंज हो जाएगा उस कंडीशन पे, संजू सैमसन, सूर्य कुमार यादव या अभिषेक शर्मा में से एक कैप्टन बन जाएगा, क्योंकि एक की बड़ी पारी यहां से आनी ही है। बैटिंग फ्रेंडली पिच है, हो सकता है अस्सी नब्बे रन की यहां पर आप लोगों को पारी आते हुए दिख जाए। गिव अवे का क्वेश्चन है जिसके लिए आप लोग यहां पर पूरे पचास हजार का कैश अवार्ड जीत सकते हो। ध्यान रखिएगा लास्ट मैच में जो गिव अवे था वो ये था कि रिंकू सिंह के ऊपर था गिव अवे कि बॉलिंग कितने करेगा बॉलिंग, अब वो बॉलिंग भी नहीं करने आया बैटिंग भी नहीं करने आया, तो वो वैलिड नहीं रहता वो वाला गिव अवे, ठीक है ना। बॉलिंग बैटिंग करेगा तभी गिव अवे वैलिड रहेगा, इस बात को ध्यान रखिएगा। तो हार्दिक पांड्या आज के इस मैच पे कितने रन बनाएगा आप लोगों ने मुझे ये बताना है, ठीक है। अगर आप लोगों को लगता है नहीं रिंकू सिंह नहीं, रियान पराग पे था ना, तो उसने ना बॉलिंग करा ना बैटिंग करा, तो फिर वो गिव अवे इनवैलिड हो जाता है। हार्दिक पांड्या इस मैच पे कितना रन बनाएगा? अगर आप लोगों को लगता है कि तीस रन बनाएगा और विकेटलेस जाएगा सत्रह रन देके, तो कमेंट कर दीजिएगा। सही जवाब आप लोगों को यहां पर पचास हजार का कैश अवार्ड विन करा सकता है। बाकी आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है, चैनल को पक्का से सब्सक्राइब कीजिएगा और बाकी वीडियो को लाइक पक्का से कीजिएगा और स्पोर्ट्सबाजी ऐप को डाउनलोड करना ना भूलिएगा। धन्यवाद दोस्तों।